नमस्कार, ओम शांति। दर्शकों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है ज्ञान से भरपूर कर देने वाले कार्यक्रम Gyanoday संतोष दीदी के संग। आज के एपिसोड की शुरुआत मैं एक उदाहरण से करना चाहूंगी। एक बहुत विशालकाय जो समुद्र होता है उसमें एक नाव तब तक डूब नहीं सकती जब तक उसमें एक छेद ना हो जाए, और जहां इतना छोटा सा छेद भी हो गया तो वो नाव धीरे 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 डूबना शुरू हो जाती है। यही उदाहरण यदि हम अपने जीवन पर अप्लाई करें तो क्या होगा? ये पूरा संसार देखा जाए तो नकारात्मक वृत्तियों का सागर बन चुका है, और इस सागर को पार करने के लिए यदि हमारे जीवन रूपी नैया के अंदर एक बुराई रूपी छेद हो जाए तो क्या होगा? हमारे जीवन की नैया डूब जाएगी। और वो छेद क्या हो सकता है? वो बुराई क्या हो सकती है? वो हमारी ऐसी आदतें, वो ऐसे हमारे संस्कार जो ना केवल हमारे जीवन को तबाह कर देते हैं बल्कि हम लोगों से जुड़े हुए अनेक लोग भी उससे प्रभावित हो जाते हैं। तो ऐसे संस्कारों का हम गुलाम ना बन करके कैसे उन आदतों का हम परिवर्तन करें, कैसे हम अपने जीवन को संवारें, निखारें, सुंदर बनाएं, आज इन्हीं बातों को लेकर के हम चर्चा करेंगे। हमारे बीच में मौजूद हैं आदरणीय संतोष दीदी जी, हर बार की तरह। दीदी, आपका आज के इस कार्यक्रम में बहुत बहुत फिर से हार्दिक स्वागत है। ओम शांति।
ओम शांति।
आज हम एक ऐसे विषय पर चर्चा करेंगे जिसमें मुझे लगता है कि सृष्टि का प्रत्येक व्यक्ति ग्रसित है, और वो शब्द है गुलाम। जैसे अगर किसी व्यक्ति को बेड़ियों से बांध दिया जाए तो वो उसी टाइम ही, उसी क्षण ही उसे छूटने का प्रयत्न करता है, क्योंकि उसको अच्छा नहीं लगता है, बड़ा अंदर से दुखी, एक पीड़ादायक स्थिति का वो अनुभव करता है। आजकल के माहौल में देखा जाए, भले बाहरी जंजीरें नहीं है, लेकिन फिर भी मन में जंजीरें कहीं ना कहीं बंधी हुई हैं।
और वो उसकी कई ऐसी खराब आदतें हैं, कई ऐसे उसकी संस्कार हैं जो उसको बांधे रखते हैं पूरी उम्र। और ऐसी आदतें और संस्कार उस व्यक्ति की दशा और दिशा हमेशा के लिए बदल कर रख देते हैं। और दूसरी चीज़ ये भी कि अगर हम प्राचीन भारत की भी बात करते हैं, प्राचीन भारत में भी गुलामी की प्रथा थी। धीरे धीरे समय बीता, कालचक्र बीता और अंग्रेज भारत पर आए, भारत पर उन्होंने कब्जा किया। बाद में 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारे देश की आज़ादी भी हुई। लेकिन मुझे लगता है कि स्वतंत्रता की बजाय आज भी हम क्या गुलामी की जंजीरों में जकड़े हुए हैं, आप क्या कहेंगे?
देखो, वैसा बाहर से देखा जावे तो गुलामी नहीं कह सकते हैं।
जी।
हर एक व्यक्ति स्वतंत्र है और हर एक को इस सृष्टि के ऊपर जीने का अधिकार है। कैसा जीना है ये हर एक को खुद को सोचना है। तो हर एक व्यक्ति स्वतंत्र होकर के खुशी से, सुख से जीना चाहता है, परंतु खुशी और सुख किस में मिलता है ये उनको मालूम नहीं है, इसीलिए वो अनेक उपाय करते हैं। लोग खुशी के लिए, आनंद के लिए ये जो मीडिया है इसके साधन भी अपनाते हैं, फोन्स वगैरह जो भी है, मोबाइल, फेसबुक वगैरह, पता नहीं क्या क्या करते हैं, वो भी करते हैं।
जी बिल्कुल।
साथ साथ में हम देखते हैं कि कोई उनकी ऐसी बुरी आदतें भी होती हैं, फिर ड्रग्स की भी आदत लग जाती है, किसी को शराब की आदत लग जाती है, किसी को सिगारेट की आदत लग जाती है।
बिल्कुल।
अभी इतनी छोटी सी सिगारेट सवा इंच बड़ी, पाँच सवा पाँच फुट वाले व्यक्ति को अपने अधीन कर लेती है।
बिल्कुल।
वो चाहता है कि मैं इसको छोड़ूं, परंतु चाहते हुए भी उसको छोड़ नहीं सकता है। आदत उसको अपना गुलाम बना लेती।
बिल्कुल।
जैसा एक व्यक्ति था, वो शराबी था और हमेशा बहुत शराब पी करके इधर उधर गिरता पड़ता रहता था, घर में अशांति करता था। एक दिन वो शराब पी करके रास्ते में गिरा पड़ा था, तो उधर से राजा की सवारी निकली। राजा हाथी के ऊपर बैठा हुआ था, उसके साथ घोड़े थे, वो बहुत सैनिक थे उसके साथ।
जी।
तो ये उठ के खड़ा हो गया, रास्ते में गिरा हुआ था, खड़ा हो गया। बोला, ये राजा को, राजा के बच्चे, तेरे को ये गधा बेचना है क्या? तो उसको हाथी नहीं दिखाई पड़ रहा था, गधा दिखाई पड़ रहा था नशे में।
गधा दिखाई दे रहा था।
राजा ने कुछ बोला नहीं, वो समझ गया ये शराबी है। राजा की सवारी आगे चली गई। दूसरे दिन राजा ने उसको अपने दरबार में बुलाया और उससे पूछा कि तेरे को मेरा गधा खरीद करना है क्या? मेरे पास एक नहीं, ऐसे बहुत गधे हैं।
तो उसने कहा कि राजा मैं कौन सा गधा? तो बोला मैं जिसके ऊपर बैठा हुआ था कल। तो कहा राजा जी मेरे तो बच्चे भूख मर रहे हैं, मेरे पास इतना भी पैसा नहीं है जो मैं बच्चों का पेट भर सकूं, मैं कहाँ हाथी घर में बांध सकता हूँ, ये तो हो ही नहीं सकता है।
जी।
तो राजा ने कहा तुमने ही तो कल कहा कि आपको गधा बेचना है क्या, तुमने ही तो बोला।
जी।
बोला ये मैंने नहीं बोला, ये शराब बोल रही थी।
बिल्कुल सही।
तो राजा ने कहा ये इसने तो बड़ा नुकसान कर दिया, घर वालों को इतना तंग करता है, शराब पीता है और इधर उधर गिरता पड़ता है, इसको जेल में डाल दो, सजा होनी चाहिए इसको। उसका जो मंत्री था वो बहुत समझदार था। मंत्री ने कहा कि राजा ये शराब का नशा करता है इसीलिए आप इसको सजा दे रहे हैं, वास्तव में सजा तो हम सभी को होनी चाहिए। राजा ने कहा क्यों? बोला आप देखो मुझे मंत्री पद का नशा है, आपको राजा पद का नशा है, किसी को सेठ पद का नशा है, किसी को डॉक्टर पद का नशा है, किसी को सेठानी का नशा है, किसी को सास का नशा है।
जी।
तो नशा हरेक में कोई ना कोई है जो सब नशे नुकसान करने वाले, तो इसीलिए सब सजा होनी चाहिए।
बिल्कुल।
तो राजा ने समझ लिया कि ये सजा करने से तो ये छूटने वाला नहीं है, इसका दूसरा अपनाना चाहिए कोई तरीका। तो हमारा कहने का तात्पर्य ये है कि आजकल एक मनुष्य नहीं परंतु ए टू जेड सब किसी ना किसी नशे के अधीन हुए पड़े हैं और उस नशे के कारण उनको वास्तविकता नहीं दिखाई पड़ती है, उनको और ही कुछ दिखाई पड़ता रहता है।
जी। बिल्कुल।
और जिसके कारण क्या करते हैं, उनके आपसी संबंध भी खराब होते हैं, उनकी सुख शांति भी गायब होती है, आपस में लड़ाई झगड़े भी होते हैं, क्योंकि हर एक कोई अपने को बड़ा भी समझता है, ये बात हो गई है, कोई भी अपने को छोटा नहीं समझता है।
बिल्कुल।
और छोटा ना समझने के कारण तू भी रानी मैं भी रानी, कौन भरेगा पानी आप बताइए।
जी, बिल्कुल सही कहा आपने।
तो ऐसी हालत हो गई आज इस दुनिया की।
बिल्कुल, एक एक व्यक्ति आज के टाइम में जो है अपनी आदतों का गुलाम बन चुका है और छूटने का प्रयत्न करता है लेकिन नहीं छूट पा रहा है। इस पर भी हम आएंगे। आ, लेकिन मेरा अगला प्रश्न ये है कि जैसे आपने बताया नशा करता है इंसान तो अंदर से वो शरीर को जो उसके जो ऑर्गन्स हैं वो डैमेज हो जाता है, चाहे हमारा किडनी है, लीवर है, लंग्स है, ये तो एक शारीरिक रूप से बात हो गई। मानसिक तौर पर ऐसा व्यक्ति चाहे नशा करता है या नहीं भी करता है, लेकिन ऐसे ही आदतों के वश है जिसे वो छूटना चाहता है। जैसे मान लीजिए किसी को बहुत ज़्यादा बोलने की आदत है, बुराइयां करने की आदत है, क्रोध की आदत है, अहम भावना जताने की बार बार आदत है, टीवी देखने की आदत है, गलत खान पान खाने की आदत है, इस तरीके की बहुत सारी ऐसी आदतें हैं जो अंदर से किस तरीके से आदमी को खत्म करती हैं, कौन सी उसकी शक्तियों का, गुणों का नुकसान होता है।
क्रोध की आदत है, आज देखो बुरी आदत उसको कहेंगे, हर एक चीज की लिमिट है।
जी।
जैसा आप देखो दूध है, दूध तो दूध को अमृत कहते हैं ना, परंतु दूध भी अगर लिमिट से बाहर पिया जावे तो वो भी जहर हो जाता है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
मनुष्य नियमों को तो, तो तोड़ रहा है, परंतु उसके साथ साथ उसके अंदर संयम नहीं। तो जीवन में दो बातें होती है, एक है नियम और दूसरा है संयम। संयम माना कंट्रोल। तो आज मनुष्य आत्माओं का अपनी कर्म इंद्रियों के ऊपर कंट्रोल नहीं है, इसीलिए उसको जो आता है वो खाता है, जो पशु नहीं खाते वो मनुष्य खाते आज।
बिल्कुल सही कहा।
ऐसी हालत हो गई है। आज अगर समझो तंबाकू की जो खेत है ना, मेरे को कोई बताने को ले गया था खेत में, मेरे को कहा बहन जी देखो ये तंबाकू की खेत है, पर वो वहाँ कोई रखवाली वाला नहीं था। बहुत सुंदर खेत, इतनी हरी भरी थी। मैं बोला ये इतनी सुंदर खेत है तो यहाँ कोई आपने रखवाली वाला नहीं रखा? बोला यहाँ कोई नहीं आता है, यहाँ गधा भी ये नहीं खाता है। तो हमने कहा ये कौन सी खेत है?
हम्म।
तो बोला तंबाकू की। जो गधा नहीं खाता है वो सारा दिन आज मनुष्य खा रहे।
बिल्कुल, जैसे हमने अपने जीवन में भी देखा है और जो भी सफल व्यक्ति हुए उनके जीवन कहानी में भी हमने सीखा और देखा है कि उनके संस्कार बहुत अच्छे थे, उनकी आदतें बहुत अच्छी थी जो उनको उस चरम सीमा तक ले गई। और वहीं एक अच्छा से अच्छा व्यक्ति भी जब बुरी संगत में पड़ जाता है, ऐसी गलत आदतों में पड़ जाता है, तो वहाँ उसकी जो जीवन है वो अर्श से फर्श पर आ जाती है। तो अपने आप को कैसे हम इस माहौल से बचा करके चलें, क्योंकि कई बार हमने देखा है कि व्यक्ति कहते हैं कि हम करना तो नहीं चाहते, लेकिन दूसरे हमें बहुत ज़्यादा प्रेशर डाल देते हैं, दूसरे हमें कहते हैं कि नहीं नहीं आजकल का टाइम ही ऐसा है, आप ये चीज़ एक बार तो लेकर देखो, एक बार तो ऐसा करो। कोई भी ऐसी बुरी आदत बहुत इजीली वो आदमी कैच कर लेता है, पकड़ लेता है, उसके प्रभाव में भी आ जाता है, ग्रसित भी हो जाता है। जिसे कहेंगे कि बुरी आदत को अपनाना इतना आ, मुश्किल नहीं है, वो फटाफट आ जाती है, लेकिन अच्छी आदतों को जीवन में अपनाना इसमें समय लगता है। तो ऐसे समय में अपने आप को हम किस तरीके से बचा सकते हैं ऐसे लोगों से, ऐसे बातों से, ऐसी नकारात्मक वृत्तियों से, क्योंकि आजकल मोबाइल सबके हाथ में है, यूट्यूब सभी देखते हैं, फेसबुक का इस्तेमाल करते हैं, बहुत गलत गलत चीज़ें देख करके बहुत गलत आदतें हम अपने अंदर ले आते हैं, जिससे हमारी ज़िंदगी, जीवन सब खराब हो जाता है। तो कैसे बचा जाए?
देखो बहन, ऐसी बात है कि हमारे को ये गंदी आदत पड़ी हुई है शराब कबाब की, तो तुम भी करो। तो ऐसे बिगाड़ने वाले लोग तो बहुत मिलेंगे, परंतु उस समय हमारा जो प्रतिज्ञा जो है वो हमारे पास एक पक्की प्रतिज्ञा होनी चाहिए कि मुझे कभी भी इन आदतों के अधीन नहीं होना है। जब मैं ये दृढ़ संकल्प करती हूँ कि मुझे इन आदतों के अधीन नहीं होना है, मुझे इनसे ये नहीं सीखना है, मुझे इन लोगों को अच्छा ही सिखानी है, तो ये अगर कमज़ोर होते हैं तो संग में आ जाते हैं, जो स्ट्रांग होते हैं वो संग में नहीं आते, वो और ही उनको सिखाते हैं कि तू वहाँ कहाँ बुराई के रास्ते पर चल रहा।
जी। जी।
अभी एक व्यक्ति है वो खड्डे में गिर रहा है और दूसरा भी उसके पीछे पीछे जाके उसके अंदर गिरे क्या? वो ये करेगा, वो रास्ता बदल करके चला जाएगा। अगर ऐसी संगत मिल जाती है तो उनसे संगत न करना अच्छा, उनसे किनारा करना बहुत अच्छा है, अगर अपने अंदर ताकत नहीं है तो।
जी।
अगर ताकत है तो हमें हमारा काम है उनको भी बचाना, परंतु अगर हम नहीं बचा सकते तो कम से कम कम से कम खुद को तो बचावे हम।
जी।
तो अपने को बचाने का हम अपने साथ प्रण करें कि मुझे ये खराब आदतें अपने को नहीं लगानी है। तो जब हम ये लक्ष्य रखते हैं तो फिर हमारे ऊपर उसका असर नहीं होता,
माना हमारी डिटर्मिनेशन, हमारी आंतरिक शक्ति इसमें बहुत ज़्यादा चाहिए ताकि उसका प्रभाव हम पर ना आ सके। इसमें एक चीज़ ये भी आती है कि कई बार हम आदतों से छूटना चाहते हैं, बहुत मेहनत भी करते हैं, लेकिन वो एक संस्कारों का, भावनाओं का, वो संस्कार कई बार इतना हावी हो जाता है मन पर, कई बार व्यक्ति अंदर से टूट जाता है कि मैं इतना प्रयत्न करना कर रहा हूँ छोड़ने के लिए, लेकिन फिर भी नहीं कर पा रहा हूँ। और ऐसे में इंसान अपने अपने आप को थक भी जाता है, अंदर टूटा हुआ महसूस करता है।
थक जाता है।
ऐसे में फिर वो क्या करे?
ऐसे में फिर उसको आध्यात्मिकता ही काम आ सकती है, क्योंकि उसको मनोबल बढ़ाने की आवश्यकता है।
जी। जी।
तो जैसा देखो कोई शारीरिक बीमारी होती है तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं, उससे दवाई करते हैं और बीमारी को भगाते हैं। तो उसी प्रकार आज हमारा मन वश में नहीं है, इसीलिए हम उल्टे रास्ते पर चले जाते हैं। तो उस व्यक्ति को ये करना चाहिए, मनोबल बढ़ाने के जो तरीके हैं उसको अपनाने की आवश्यकता है।
जी।
और सबसे बड़ा मनोबल तभी बढ़ सकता है ज़्यादा से ज़्यादा जब हम सर्वशक्तिवान के साथ अपने मन को लगा के रखते हैं। तो जितना जितना हम सर्वशक्तिवान से अपने मन को लगा के रखते हैं उतना उतना हमारे अंदर ताकत आती है, और ताकत आने के बाद हम उस बुरी आदतों को छोड़ सकते हैं। हमारे पास तो बहुत लोग आते हैं और आने वाले कौन है, कलयुग के ही है सब, कितनों में तो ऐसी आदतें होती है, पर आने के बाद बाद जब भी उनको meditation सिखाते हैं, योग सिखाते हैं, राजयोग सिखाते हैं।
जी।
राजयोग का अर्थ ये है जो कर्म इंद्रियों के ऊपर हम राज कर सकते हैं। तो उनकी कर्म इंद्रियां, उनकी जबान, उनका मुख, उनका मन उनके कंट्रोल में आ जाता है। तो धीरे धीरे करके जितना जितना आज बुराई को निकालना है तो उसके लिए अच्छा ही भरने की आवश्यकता है।
जी।
तो जिस समय पर उनको ये सब बातें समझाई जाती है और उनको याद दिलाया जाता है कि आप किस घराने के हैं।
जी।
आपको मालूम होगा पहले जब भी राजपूत लोग युद्ध के मैदान में जाते थे तो उनकी औरतें उनके घर के लोग गाने वालों को बुलाते थे और वो गीत गाते थे, मराठी में उसको पोवाड़ा बोलते हैं।
जी।
वो गीत गाते थे कि तुम्हारे पूर्वज कितने महान थे, उन्होंने कैसे कैसे शूरवीरता से विजय प्राप्त किया। तो वो वो गीत सुन सुन के क्या होता था, उनके अंदर एक शक्ति आ जाती थी। उनकी औरतें उनकी आरती उतारती थी, उनको तिलक लगाती थी, कहती थी आप जा रहे हैं लड़ाई के मैदान में, आप मर के आना नहीं तो मार के आना, आप अगर ऐसे हार के आए तो हम आपको दरवाजा नहीं खोलेंगे।
बिल्कुल।
तो स्मृति से समृद्धि आती है। तो ऐसी जो आत्माएं उनको स्मृति दिलाने की आवश्यकता है कि हम आदि सनातन देवी देवता धर्म की आत्माएं, हम इतनी ऊंची आत्माएं हैं, तो इसीलिए हमारे को हमेशा ये ध्यान में रखना चाहिए कि हम हमारे जो पूर्वज इतने ऊंचे थे तो हमें भी ऊंच बनना है। तो ये जिस समय स्मृति आ जाती है ना, तो ये आदतें आप ही छूट जाती
आ, माना ये शक्ति हमारे अंदर ही है जिसके लिए हम इतना परेशान होते रहते हैं, इधर जाते हैं, डॉक्टर्स के पास जाते हैं, काउंसलिंग कराते हैं, लेकिन अपने अंदर की शक्ति को रियलाइज़ कर लें तो आ, शायद इससे बड़ी पावर हमें संसार में कहीं नहीं मिल सकती।
है। आत्मा है ही शक्ति स्वरूप, परंतु आत्मा अपने स्वरूप को भूल गई है, उसको स्वरूप की याद दिलाने की आवश्यकता है।
जी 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 जी। आ, दीदी ये तो हमने बुरी आदतों की कुछ बात की है, अच्छी आदतें क्या-क्या हो सकती हैं? अच्छी आदतें हम पूरे दिन में ऐसी क्या छोटी-छोटी बातें करें जो अच्छी आदतें हमारे संस्कार बनते चले जाएं? पूरे दिन की हमारी दिनचर्या ऐसी क्या होनी चाहिए जो हमें खुद भी सुकून मिले, अच्छा लगे, दूसरों को भी लगे कि हाँ इसके जीवन में अब परिवर्तन आ रहा है। क्या होना चाहिए?
वो तभी हो सकता है हमारे कर्मों में परिवर्तन जब हमारी सोच में परिवर्तन होगा।
जी।
हमेशा कहा जाता है जैसा सोचेंगे वैसा बन जाएंगे। जब हम ये दृढ़ संकल्प कर लेते हैं कि हमें अच्छा बनना है, हमें आदर्श बनना है, तो हमारा हमारे विचारों के ऊपर भी हमेशा कंट्रोल रहता है, क्योंकि उसके लिए हमें पॉजिटिव विचार करने हैं।
जी।
तो जितना जितना हम पॉजिटिव विचार करते हैं, अच्छे विचार करते हैं, तो जैसे क्योंकि हर एक कर्म का जो बीज है वो संकल्प, अगर संकल्प परिवर्तन में आ गया तो वाणी परिवर्तन में आ जाती है, कर्म परिवर्तन में आ जाते हैं। कर्म परिवर्तित होते हैं तो संस्कार परिवर्तन होता है, संस्कार परिवर्तन होते हैं तो सारा संसार परिवर्तित हो जाता है।
जी।
तो इसीलिए संस्कारों को बदलने के लिए हमको विचारों को बदलने की आवश्यकता है।
जी।
तो इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय में यही सिखाया जाता है कि आप अपने विचारों को हमेशा पॉजिटिव वे में लो, आप कल्याणकारी सबके लिए विचार करो, आप रहम के विचार करो, आप श्रेष्ठ विचार करो, और आप जो भी कर्म करते हो वो कर्म करते हुए आप ईश्वरीय याद में रह के कर्म करो, कर्म योगी बन करके कर्म करो।
जी।
तो जब हमें परमात्मा की याद होती है और उसकी याद में हम जब कर्म करते हैं तो हमारे कर्मों में स्वतः ही श्रेष्ठता आती है, हमारे कर्म ऊंचे बनते जाते हैं। तो ये हमें अटेंशन देना है कि हम जिस समय सवेरे हमारी आँख खुलती है तो पहले हमें परमात्मा की याद आनी चाहिए।
इसीलिए हमारे पास ये सिखाया जाता है, छोटे बच्चों को भी सिखाते हैं कि आप देहधारियों से गुड मॉर्निंग करते हो, आप भगवान से गुड मॉर्निंग करो। और हमारे भारत में ये मान्यता है, अगर किसी का दिन खराब जाता है ना, कहते हैं पता नहीं आज सवेरे सवेरे किसका मुंह देखा, तो जैसे को देखते वैसा दिन जाता है ना।
बिल्कुल कहते हैं।
तो अगर हम सवेरे ईश्वर को याद कर लेते हैं, परमात्मा को याद कर लेते हैं, तो हमारा सारा दिन बड़ा अच्छा जाता है।
जी।
तो सवेरे उसकी याद में रहना चाहिए। दिन में जितना हो सके उतना हमें दूसरों को सुख देना है, दूसरों को अच्छा रास्ता बताना है, दूसरों को सहयोग देना है।
जी।
तो जब हम ये लक्ष्य रखते हैं ना जीवन में, तो उससे क्या होता है, हमारे अंदर दिव्यता आती जाती, दिव्य गुण आते जाते।
बिल्कुल।
पर आप देखो देवी देवताओं का क्या गायन करते, सर्वगुण संपन्न सोलह कला संपूर्ण।
जी।
तो सर्वगुण कैसे आएंगे? हमको सब में से गुण लेना है, गुणग्राही दृष्टि बनानी। अपने अंदर अच्छाई लाने के लिए औरों की अच्छाई देखना सीख जाओ, तो आप जैसा देखेंगे वैसा बनते जाएगी।
जी। जी।
अगर बुराई देखेंगे तो बुरा, बुराई आ जाएगी, अगर अच्छाई देखेंगे तो अच्छाई आ जाएगी। तो खराब अवगुणों को निकालने के लिए औरों की अच्छाई देखने की और, और ग्रहण करने की हमारे को क्या करना है, खास लक्ष्य रखना है, खास ध्यान रखना।
जी। कहा जाता है कि अच्छी आदतें जो हैं जो जीवन को संवार देती हैं, जीवन को स्वर्ग बना देती हैं, और वहीं बुरी आदतें जो हैं वो जीवन को नर्क की ओर ले जाती हैं, एक तरह से इंसान का बेड़ा गर्क कर देती हैं। आप क्या कहेंगे?
देखो, हमेशा कहा जाता है जैसा संग वैसा रंग। अगर हमारे को अच्छा व्यक्ति बनना है तो हमारे को सत्संग की बहुत आवश्यकता है। सत्संग तारे कुसंग बोड़े। हम कुसंग के साथ रहते हैं, खराब आदतों वालों के साथ रहते हैं, तो रह रह के वो आदतें हमारे अंदर आ जाती, बिगर मालूम होते भी आ जाती है। परंतु अगर हम अच्छे संग में रहते हैं, अच्छे व्यक्तियों के साथ रहते हैं, और सबसे बड़ी बात, अगर हमारा बुद्धि का संग परमात्मा जो निराकार शिव है उसके साथ अगर हमारा बुद्धि का संग है, तो उसकी जो शक्तियां हैं, उसकी जो अच्छाइयां हैं, उसकी जो विशेषताएं, वो हमारे अंदर आती जाती है।
जी।
तो इसीलिए बहुत ज़रूरी है, ये संग का बहुत बड़ा असर होता है। इसीलिए खुद को भी संग से बचाने की आवश्यकता है, बच्चों को भी संग से बचाने की बहुत ही आवश्यकता है।
बिल्कुल।
क्योंकि आजकल हम दुनिया में देखते हैं तो खराब संग ही ज़्यादा है, अच्छे संग बहुत कम है।
मेजॉरिटी वही है। जी।
तो इसीलिए हमारे को अच्छे संग में रहना है, सत्संग में रहना है, और सदैव सत्य के साथ बुद्धि का संग करते हुए अच्छी बातों का अध्ययन करना है।
जी।
जितना आप अच्छी बातों का अध्ययन करेंगे, मनन करेंगे, चिंतन करेंगे, उतनी उतनी आपके अंदर वो अच्छाई आती जाएगी।
जी।
क्योंकि हम जैसा पढ़ते हैं ना तो वैसा ही हमारे को सोच भी चलता है, जैसा सोच चलता है वैसे फिर कर्म चलते हैं।
जी। जी।
इसीलिए देखो पहले ज़माने में माताएं बैठ के बच्चों को वो शूरवीरता की बातें सुनाते थे, देशभक्ति के गीत गाते थे, हाँ, भगवान की याद दिलाते थे।
हम्म।
तो अगर वैसा ही वापस माहौल को बनाया जावे तो सब कुछ चेंज हो सकता है, वो अपने हाथ में है, परंतु उसके लिए हमारे को सत्संग की बहुत आवश्यकता है।
बिल्कुल हो सकता है। एक चीज़ और दीदी मेरे माइंड में आ रही है, बहुत एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन है कि कई बार बुरी आदत हमारे में नहीं है, लेकिन हम दूसरों की बुरी आदतों को देख करके परेशान हो जाते हैं, इरिटेट हो जाते हैं कि जब देखो ये ऐसा ही करता है, जब देखो वो वैसा ही करता है। तो उस समय क्या आपको नहीं लगता कि हम उसकी आदत के गुलाम हो रहे हैं कि वो आदत हमारे में नहीं है? तो ऐसे में हम आ, घर में भी देखते हैं बच्चों की आदतें हैं या पति की आदत है या और किसी की भी आदत हो सकती है जिनको हम छोड़ नहीं सकते हैं, लेकिन आ, उनकी आदतें बार बार देख करके हमारा मन परेशान हो जाता है। ऐसे में फिर हम अपने आप को कैसे संभालें?
उनमें जो बुरी आदत है वो हमको दिखाई पड़ती है, उनकी अच्छाई क्यों नहीं दिखाई पड़ती?
जी। जी।
तो हमारा दृष्टि दोष है ना ये तो।
जी।
अभी आप देखो एक ड्रामा है, उसमें मेरे जैसे दस एक्टर, मेरे जैसा ड्रेस, मेरे जैसे फीचर्स, मेरे जैसा बोलना, आपको दस एक्टर एक ही जैसी एक्टिंग कर रहे, एक ही जैसे दिख रहे, आपको मजा आएगा ड्रामा में?
नहीं, बिल्कुल नहीं आएगा।
Drama means variety.
Variety.
तो ये वर्ल्ड ड्रामा है, इस ड्रामा में हर एक आत्मा का अपना अपना पार्ट है, तो वो अपना पार्ट प्ले कर रहे हैं।
जी।
आप उसको सुधार सको तो जरूर सुधारो, पर वो देख करके आप अपने पार्ट को बिगाड़ने की जरूरत नहीं।
जी।
आप अपनी शांति क्यों खो रहे हो उनको देख करके?
जी।
वो तो बेचारे इस बेहद के ड्रामा के बंधन में बांधे हुए हैं।
बिल्कुल।
भक्ति मार्ग में भी लोग गाते हैं, सारी सृष्टि तेरे सूत्रधारी, सारी सृष्टि तेरे सूत्र में धागे में बांधी हुई है। भगवान कहता है मेरे धागे में नहीं, परंतु ये ड्रामा के धागे में सब बंधे पड़े हैं।
जी।
हर एक का पार्ट जो है वो अपना अपना है, हर एक अपना अपना पार्ट एक्यूरेट बजा रहे हैं। जब ये ड्रामा देखते हैं, एक एक्टर का पार्ट अलग होता है, दूसरे का अलग होता है, वो देख करके एक दो को डिस्टर्ब नहीं होते, वो समझते इसका पार्ट ही ऐसा।
हम्म।
तो हमको जब ये समझ मिल जाती है ना, तो हम उनको देखते हुए, उनके साथ चलते हुए भी हम खुद को नहीं डिस्टर्ब करते हैं, ना उनको डिस्टर्ब करते हैं। ठीक है, अगर सुधार सकते हैं तो जरूर सुधारना चाहिए, परंतु खुद को बिगाड़ना हमें नहीं चाहिए।
जी। जी।
अपनी जीवन को बिगाड़ देना, शांति खो देना, सुख खो देना, ये कहाँ की समझदारी।
बिल्कुल सही कहा आपने।
वो रॉन्ग कर रहे हैं और मैं कहाँ राइट कर रही, मैं भी तो रॉन्ग ही कर रही।
मैं भी रॉन्ग कर रहा हूँ, बिल्कुल।
तो रॉन्ग के साथ रॉन्ग नहीं करो, रॉन्ग के साथ राइट करो आप, और आप उनके ऊपर रहम की दृष्टि रखो, दया की दृष्टि रखो, धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा।
फिर और ही फिर और भी रॉन्ग हो जाता है। जी।
आप उनको शक्ति और शांति का दान दो, जो उनके अंदर वो शक्ति और शांति आवे जिससे वो जीवन को परिवर्तन कर सके।
हम्म। दीदी बहुत अच्छी बात आपने बताई है कि ऐसे में हमारा कर्तव्य क्या हो जाता है जब एक व्यक्ति अपने संस्कारों से जूझ रहा है, मुक्त होना चाहता है, तो बजाय कि हमें परेशान होने के उसको हम रहम की दृष्टि से एक शांति का दान अवश्य दें। और जैसा कि आपने बताया भी कि अच्छी आदतें तभी डेवलप हो सकती है जब अच्छा संग करेंगे, और सबसे बड़ी बात सत्संग और ईश्वर का संग, एक यही रास्ता है आज के इस कलयुग भरे वातावरण में स्वयं को बचाने का। दीदी आपने इतनी अच्छी चर्चा की, मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। ओम शांति।
ओम शांति।
दर्शकों, आज की जो ये टॉपिक हमने ली है आदतों के गुलाम, इससे ये बात तो साफ है कि हमें आदतों का गुलाम नहीं होना चाहिए, बल्कि आदत हमारी गुलाम बन जाए। जैसे संस्कार हम बनाना चाहें वैसे हम बना सकें, ऐसा हमारा संस्कार होना चाहिए। किसी ने बहुत अच्छी बात कही है कि जिसका नेचर अच्छा उसका फ्यूचर अच्छा। और एक बहुत अच्छी लाइन किसी महान व्यक्ति ने बताई कि जिंदगी जिसकी फाइन है तो समझ लो उस पर ईश्वर के साइन है। तो ईश्वर तो साइन तभी करेगा जब हमारा स्वभाव, हमारे संस्कार, हमारी आदतें बहुत अच्छी होंगी, सुखदाई होंगी, जिससे लोगों को भी प्रेरणा मिल सके, लोग हमारे जीवन से सीख सकें वो संस्कार, वो आदतें। तो ऐसी आदतें हमारे जीवन को स्वर्ग समान सुंदर बना देती हैं। ये एपिसोड हम यही समाप्त करते हैं। हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार, ओम शांति।